दोस्तों आज की इस video में हम बात करने वाले हैं कि pm kisan samman nidhi yojana में अगर आप correction करने जाते हैं तो correction करने जब आप वहां पे अपडेशन ऑफ सेल्फ रजिस्टर्ड पे क्लिक करके आप जब आधार नंबर अपना डाल करके और जब कैप्चा डालते हैं तो कुछ इस तरह का इंटरफेस अगर आ जाता है, record not found for correction or it has corrected, अगर इस तरह से लिख के आता है तो आपको क्या करना होगा, चलिए मैं आपको बताता हूँ। तो इसका क्या सॉल्यूशन है इस video में आपको पूरा डिटेल में बताऊंगा। तो फ्रेंड बहुत सारे लोगों का तो correction हो जा रहा है, लेकिन फ्रेंड कुछ ही किसानों का यहाँ पे आधार नंबर डालने के बाद इस तरह से लिख के आ रहा है। तो देख सकते हैं यहाँ पे मैं जिनका आधार नंबर डाल के अभी आपको दिखा रहा हूँ कि उन्हीं का आधार नंबर डालने के बाद अभी आप दूसरे जगह से करेंगे तो उनका पूरा डिटेल खुल के आ जा रहा है। तो चलिए मैं आपको बताता हूँ। तो यहाँ पे मैं एक बार आपको दिखा दे रहा हूँ, देख सकते हैं यहाँ पे जल्दी से मैं आधार नंबर डाल दे रहा हूँ, लास्ट का 4 डिजिट आपको दिखा दूंगा। तो फ्रेंड यहाँ पे देख सकते हैं मैं आगे से 4 अक्षर आपको दिखा दे रहा हूँ, देख सकते हैं 5615 है। नहीं तो आप बाद में कहेंगे कि, आ, कि कोई और आधार नंबर आपने डाल दिया है। तो यहाँ पे देख सकते हैं 5615, उसके बाद कैप्चा डाल के सर्च पे मैं क्लिक कर दे रहा हूँ और सर्च पे क्लिक करने के बाद देख सकते हैं आपके सामने यहाँ पे लिख रहा है कि record not found for correction or it has corrected. तो इस तरह से प्रॉब्लम बहुत ज़्यादा दिनों से आ रहा था, तो इस समय मैं चेक किया हूँ तो अब ये प्रॉब्लम नहीं आ रहा है। तो चलिए मैं आपको बताता हूँ कि कैसे आपको क्या करना है। तो आपको जाना होगा किसी भी सीएससी सेंटर पे जाना होगा। तो फ्रेंड आपको बैक आ जाना होगा और बैक आने के बाद आपको लॉगिन पर क्लिक कर देना होगा। लॉगिन पे क्लिक करने के बाद देख सकते हैं कुछ इस तरह का इंटरफेस, यहाँ पे देख सकते हैं सीएससी लॉगिन, सीएससी लॉगिन पे आप क्लिक कर दीजिएगा। सीएससी लॉगिन पे क्लिक करने के बाद फिर से यहाँ पे आपको गो टू pm kisan पे क्लिक करना होगा और फिर से आपको सीएससी लॉगिन पे क्लिक कर देना होगा। तो अगर आपके पास सीएससी आईडी है तो आप उससे लॉगिन कर लीजिएगा, अगर नहीं है तो आप किसी फ्रेंड या अगर किसी का भी सीएससी आईडी है तो उसका यूज कर सकते हैं। अगर आपके पास सीएससी आईडी नहीं है अवेलेबल है तो आप किसी भी सीएससी सेंटर पे जा सकते हैं। तो देख सकते हैं अब सीएससी लॉगिन हो चुका है और उसके बाद यहाँ पे देख सकते हैं कई सारा ऑप्शन है, farmer registration, edit farmer detail, make payment. तो एडिट फार्मर डिटेल पे क्लिक कर देना होगा। क्लिक करने के बाद यहाँ पर बोल रहा है कि आधार नंबर डालिए और जो कैप्चा है कैप्चा डाल के सर्च पे क्लिक कर दीजिए। तो यहाँ पे मैं वही वाला आधार नंबर डाल के कैप्चा डाल के सर्च पे क्लिक कर दे रहा हूँ। तो यहाँ पे आधार नंबर आप देख लीजिएगा कि वही आधार नंबर है 5615, फर्स्ट का यहाँ पे 4 लेटर होगा। उसके बाद यहाँ पे सर्च पे आपको क्लिक कर देना होगा। सर्च पे क्लिक करने के बाद देख सकते हैं कुछ इस तरह का इंटरफेस यहाँ पे आ चुका है। यहाँ पे फार्मर का नेम आ चुका, फादर नेम आ चुका और यहाँ पर पहले आपने देख सकते हैं यहाँ पे ए वाला प्रॉब्लम आ रहा था, लेकिन यहाँ पे सीएससी में देख सकते हैं यहाँ पे प्रॉब्लम नहीं आया, यहाँ पे ओपन हो चुका है। उसके बाद यहाँ पे देख सकते हैं father name, gender, mobile number, state name, यहाँ पे सारा डिटेल आ गया। उसके बाद यहाँ पे देख सकते हैं लिख रहा है एक्शन, एडिट पर आपको क्लिक कर देना होगा। एडिट पर क्लिक करने के बाद देख सकते हैं थोड़ा सा लोडिंग ले रहा है और यहाँ पर फ्रेंड आधार नंबर आ चुका और यहाँ पे जो कैप्चा है कैप्चा डाल करके सर्च पे आपको क्लिक कर देना होगा।
सर्च पे क्लिक करने के बाद देख सकते हैं थोड़ा सा लोडिंग ले रहा है और उसके बाद यहाँ पर देख सकते हैं लिख रहा है कि enter Aadhaar registered mobile number. तो यहाँ पे कोई ज़रूरी नहीं है कि आधार कार्ड में जो मोबाइल नंबर लिंक है वही डालिए, आप कोई सा भी मोबाइल नंबर डाल करके और गेट मोबाइल ओटीपी पर क्लिक कर दीजिएगा। तो मोबाइल नंबर डालने के बाद गेट मोबाइल ओटीपी पर क्लिक कर देना होगा और क्लिक करने के बाद देख सकते हैं लिख रहा है OTP has been sent on your mobile number. तो आपके मोबाइल पर एक ओटीपी आ जाएगा, उस ओटीपी को यहाँ पे डाल करके सबमिट ओटीपी पर क्लिक कर देना होगा। क्लिक करने के बाद यहाँ पर देख सकते हैं लिख रहा है कि कैप्चर फॉर ई केवाईसी। तो आपको जिस भी किसान का आप कर रहे हैं उसका यहाँ पे अंगूठा लगवाना पड़ेगा। तो अंगूठा लगाने के बाद आपका पूरा डिटेल यहाँ पे खुल जाएगा। जब जिस तरह से आप आ, पहले मैंने आपको बताया था कि करेक्शन कैसे करना है ओटीपी के द्वारा, तो उसी तरह से आप यहाँ पे करेक्शन करके और सबमिट पर आपको क्लिक कर देना होगा। इसके आगे मैं करके नहीं दिखा पाऊंगा क्योंकि जो जिस किसान का मैं यहाँ पे दिखा रहा हूँ वो किसान यहाँ पे अवेलेबल नहीं है। तो फ्रेंड यहाँ पे मैंने सारा डिटेल आपको बता दिया कि किस तरह से आपको करना है। अगर आपको कोई भी प्रॉब्लम आता है तो कम, आप कमेंट सेक्शन में जाके कमेंट कर सकते हैं, उसका रिप्लाई मैं जरूर करूंगा। और अगर मान लीजिए आपको पूरा video देखना है कि किस तरह से करना है तो आप कमेंट सेक्शन में कमेंट कर सकते हैं कि आप फुल video बनाइए, तो फ्रेंड मैं उस किसान को बुला करके उनका बायोमेट्रिक लगवा करके और आपको पूरा डिटेल में बताऊंगा। तो चलिए इस video में बस इतना, मिलते हैं अगली video में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।